मैं हर दिन लड़ती थी, मतलब ट्रेनिंग के टाइम भी लड़ती थी, जॉब करती थी, वहाँ पे भी मुझे फ़ाइट करना पड़ता था अपने माइंड से। आठ घंटे मैं अपनी ट्रेनिंग को देती थी, तो सोने में भी काफ़ी मतलब डिस्ट्रैक्शन। फिर ये भी था कि नहीं मुझे अचीव करना है तो करना है, एक जो ज़िद पना होता मुझे ये था कि मुझे ये चाहिए तो चाहिए किसी भी हालत में, नींद वींद सब गया भाड़ में। मतलब अभी मैं यंग हूँ तो कर सकती हूँ, बाद में पछताने से अच्छा है कि अभी मैं मेहनत कर लूँ, नहीं बाद में बैठ के सोचूंगी काश कि मैं इस टाइम ये कर सकती, काश कि ये टाइम मुझे दोबारा मिल ही नहीं सकता।
तुम लड़की हो, क्या मार्शल आर्ट करोगी, ये तुम्हारे लिए नहीं है, हड्डी टूट जाएगी, रसोई के काम देखो न। ये वो शब्द है जो देश के लिए ब्रांज जीतने वाली khushbu Nishad को सुनने पड़े। ट्रेनिंग के दिनों में आई मुश्किलें उन्हें रोक नहीं पाई। इन्हीं शब्दों को उन्होंने चैलेंज के रूप में लिया। जिद में चालीस हजार महीने वाली नौकरी छोड़ दी, आठ महीने ट्रेनिंग ली और आज रिजल्ट सामने है। khushbu Nishad ने ताजिकिस्तान में हाल ही में हुई मिक्सड मार्शल आर्ट प्रतियोगिता में देश के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीता है। पिता से लोग कहते थे अब इसकी शादी कर दाए, उम्र हो गई है। khushbu Nishad शहर के करेला बाग में परिवार के साथ रहती हैं। उन्होंने कहा, मैंने बेनहर पब्लिक स्कूल से इंटरमीडिएट करने के बाद साल दो हज़ार इक्कीस में एमिटी यूनिवर्सिटी prayagraj से ग्रेजुएशन किया। ग्रेजुएशन करने के बाद अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक होटल रेडिसन ब्लू लुधियाना में फ्रंट मैनेजर की नौकरी शुरू कर दी। चालीस हजार प्रति महीने सैलरी मिलती थी। आठ महीने नौकरी करने के बाद मुझे लगा कि मेरा सपना फाइटर बनना है, तो मैं नौकरी क्यों कर रही हूँ। जिसके बाद उनतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को हैदराबाद के M M A gym में दाखिला लिया। khushbu Nishad बताती है, नौकरी छोड़कर जब मैं मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग लेने जा रही थी तो मेरे करीबी और रिश्तेदारों ने मुझे ताने मारे। लोगों ने कहा, तुम लड़की हो, तुमसे नहीं हो पाएगा, फाइटिंग तुम्हारे लिए नहीं है। पापा को लोगों ने बोला कि अब आपकी बेटी बड़ी हो गई है, अकेली लड़की को हैदराबाद कहाँ भेजोगे, जमाना बड़ा खराब है, उसकी अब उम्र हो गई है, शादी कर दो। मेरे पापा ने किसी की नहीं सुनी। उन्होंने मुझसे पूछा, तुम्हारा क्या इरादा है? मैंने कहा, मुझे देश के लिए खेलना है, फाइटिंग ही मेरा करियर है। उन्होंने मेरे चेहरे की तरफ बड़े गौर से देखा और कहा, ठीक है बेटी, तुम्हें जो करना है करो, मेरी तरफ से पूरी छूट है। आसान नहीं था शुरुआती सफर। khushbu आगे बताती है, पहले मैं फाइटिंग करती थी, मगर स्कूलिंग के दौरान परीक्षा के कारण प्रैक्टिस छूट जाती थी। हैदराबाद में ट्रेनिंग शुरू होने के दो महीने बाद मैंने डिस्ट्रिक्ट लेवल क्वालिफाई किया और फिर स्टेट और कंट्री लेवल पर क्वालिफाई किया। तेलंगाना की ओर से मुझे देश के लिए खेलने का मौका मिला। हैदराबाद में रहकर आठ महीने प्रशिक्षण लिया, कड़ी मेहनत की। शुरुआती असफलताओं के कारण मैं बीच में कई बार डिप्रेशन में गई। मेरे कोच शेख खालिद ने मेरी काउंसलिंग की और मेरा बहुत सपोर्ट किया। अगर मेरे कोच और पापा ने मेरा इतना सपोर्ट न दिया है तो शायद मैं आज यहाँ तक न पहुँच पाती।
मैं खुद लोगों के लिए इंस्पिरेशन बनना चाहती हूँ। खुशबू से जब ये पूछा गया कि महिला खिलाड़ियों में उनका रोल मॉडल कौन है तो उनका कहना है कि वे मैरी कॉम से प्रभावित हैं, मगर उनका सपना खुद लोगों के लिए इंस्पिरेशन बनना है। मिक्स मार्शल आर्ट की वर्ल्ड चैंपियनशिप में देश की नंबर वन फाइटर बनना उनका अगला गोल है। इसके लिए वह कड़ी से कड़ी मेहनत करने को तैयार हैं। कोच बोले, खुशबू की सबसे बड़ी खासियत उसका कॉन्फिडेंस। कोच शेख खालिद ने कहा, प्रयागराज से निकलकर हैदराबाद तक का सफर लोगों के लिए इंस्पिरेशन देने वाला है। हमारे पास देश के अलग अलग स्टेट से बच्चे आते हैं, मगर एक बच्ची यूपी के एक छोटे से शहर से निकलकर पहुंची, तभी मुझे लग गया था कि ये कुछ करेगी।
मैं हर दिन लड़ती थी, मतलब ट्रेनिंग के टाइम भी लड़ती थी, जॉब करती थी, वहाँ पे भी मुझे फाइट करना पड़ता था अपने माइंड से, क्योंकि जॉब करके आठ घंटे दस घंटे मैं जॉब को देती थी, फिर आठ घंटे सात से आठ घंटे मैं अपनी ट्रेनिंग को देती थी, तो सोने में भी काफ़ी मतलब डिस्ट्रैक्शन।
खुशबू की सबसे बड़ी खासियत उसका कॉन्फिडेंस है। प्रशिक्षण में उसका परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहता, पर रिंग के अंदर उसका आत्मविश्वास बोलता है।
फिर ये भी था कि नहीं मुझे अचीव करना है तो करना है, एक जो ज़िद पना होता मुझे ये था कि मुझे ये चाहिए तो चाहिए किसी भी हालत में, नींद वींद सब गया भाड़ में, मतलब वो तो थक जाऊँगी।
मुझे पूरा भरोसा है कि खुशबू एक दिन देश के लिए गोल्ड मेडल।
मैं हर दिन लड़ती थी, मतलब ट्रेनिंग के टाइम भी लड़ती थी, जॉब करती थी, वहाँ पे भी मुझे फ़ाइट करना पड़ता था अपने माइंड से, क्योंकि जॉब करके आठ घंटे दस घंटे मैं जॉब को देती थी, फिर आठ घंटे सात से आठ घंटे मैं अपनी ट्रेनिंग को देती थी, तो सोने में भी काफ़ी मतलब डिस्ट्रैक्शन। फिर ये भी था कि नहीं मुझे अचीव करना है तो करना है, एक जो ज़िद पना होता मुझे ये था कि मुझे ये चाहिए तो चाहिए किसी भी हालत में, नींद वींद सब गया भाड़ में, मतलब वो तो थक जाऊँगी, खुद ही नींद आ जाती थी। एक मिनट भी मैंने कहीं एक्स्ट्रा वेस्ट नहीं किया या घूमने फिरने में या वैसा मैंने कभी सोचा ही नहीं, क्योंकि मैं जानती हूँ ये टाइम मुझे दोबारा नहीं मिलेगा। अभी मैं यंग हूँ तो कर सकती हूँ, बाद में पछताने से अच्छा है कि अभी मैं मेहनत कर लूँ, नहीं बाद में बैठ के सोचूंगी काश कि मैं इस टाइम ये कर सकती, काश कि ये टाइम मुझे दोबारा मिल ही नहीं सकता। जो जिस टाइम इस टाइम इस एज में मैं जितनी एक्टिव हूँ, एक टाइम के बाद नहीं होगी वैसी एक्टिव, तो इसको मैं अच्छे चीज़ में यूटिलाइज़ करूँ। इसीलिए मैंने सोचा कि नहीं मुझे ये करना चाहिए, बाद में देखेंगे, शादी तो सबकी होनी है, बच्चे तो सबके होने हैं, लेकिन ये टाइम चला गया तो नहीं आएगा, तो इसीलिए मैंने सोचा कि नहीं इस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज़।
भारत देश के तमाम उन लड़कियों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगी जो किसी भी फील्ड में कार्य करना चाहती हैं?
मैं गर्ल्स को ये कहना चाहूँगी, आप ये मत सोचो कि मेरे पास फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं है तो मैं ये नहीं कर सकती, घर से सपोर्ट नहीं, नहीं, आप पहले अपने अंदर बिना बताए लड़ना स्टार्ट करिए। आप सोचिए कि नहीं you are a fighter, मैं घर से सपोर्ट नहीं मिल रहा तो मैं उनको बताऊँ, उनको मत परेशान करिए, अंदर ही अंदर लड़िए, आप दिमाग में लड़िए, इसका सोल्यूशन निकालिए। सोल्यूशन निकाल के इन डायरेक्ट तरीके से नहीं, इनडायरेक्ट तरीके से, बट अपने गोल को मत छोड़िए। गोल को हमें कैसे पाना है वो हम खुद डिसाइड करेंगे, हमारा मेंटल हमारे साथ होना ज़रूरी है, हम माइंड से डिसाइड करेंगे। फिर धीरे धीरे करके जब सामने सब कुछ रिजल्ट आने लगेगा, घर वाले सब खुद ही सपोर्ट करेंगे। मेरे साथ भी था कि मैं लड़ रही हूँ या कुछ कर रही हूँ, घर पर बाद में बताती थी, बहुत बाद में, वो मेरा मेंटल फाइट था। घर से मेरे घर वालों ने इतना स्ट्रॉन्ग करके भेजा था कि उनको भरोसा था मेरी लड़की टिक जाएगी, सर्वाइव कर लेगी, इतना ही काफ़ी था। बाकी जो मेंटली फाइट होता था वो मैं खुद से ही लड़ती थी। फिर मेरे कोच मेरे ज़्यादा करीब होते थे, वो जान पाते थे, वो देख पाते थे किसको किस चीज़ की ज़रूरत है, तो उसी हिसाब से मेंटली वर्क करना या आ, मुझे किसी फाइनेंशियली भी ज़रूरत पड़ती तो सर ने हमेशा मुझे सपोर्ट किया इतनी दूर रह के भी।
कहाँ कहाँ से आपका मुकाबला था, किसको आप हराकर कांस्य पदक जीत कर आई?
स्टेट यहाँ से पहले तो मैं डिस्ट्रिक्ट क्वालिफाई की, तेलंगाना में ही मुझे तेलंगाना की लड़की से फ़ाइट करना पड़ा, डिस्ट्रिक्ट क्वालिफाई करके तब मैं स्टेट क्वालिफाई की, स्टेट क्वालिफाई करके वहाँ की लड़कियों को हरा के नेशनल को गई। नेशनल में क्वालिफाई किया, छत्तीसगढ़ की लड़कियाँ थी, बेंगलोर की लड़कियाँ थी और अलग अलग जगहों की, मतलब जितनी भी गर्ल्स होती सबसे मैं फ़ाइट करके कोई टॉप एक ही जा पाता है इंडिया से बाहर। तो उसमें मुझे सर लोगों ने अपॉर्चुनिटी दी, तो मैं तजाकिस्तान के सेलेक्ट हुई, एशियन खेलने गई वहाँ पे, तो मेरा ब्रॉन्ज आया, तो वो लोग और भी ज़्यादा भी खुश हो चुके हैं मेरे परफॉर्मेंस से। नहीं तो पहले क्या होता था, हमारे इंडिया के फाइटर्स जाते थे दस सेकंड के अंदर आउट होके आ जाते थे, मतलब मजाक उड़ाते थे सब बाहर के फाइटर्स, इंडिया फाइटर्स करे इंडिया ने ये तो अभी जाएगा दस सेकंड के अंदर लॉक होते ही रिंग वापस आएगा ये। तो अब हम लोग ने वो परफॉर्मेंस दे दिया कि अब वो डरते हैं।